अजमेर में Facebook पर फर्जी आईडी बनाकर युवक से ठगी का मामला सामने आया है। ठगों ने पीड़ित युवक के दोस्त की फर्जी आईडी बनाई और परिवार के सदस्य के बीमार होने का झांसा देकर पांच लाख पचहत्तर हजार रुपए हड़प लिए। पीड़ित की ओर से कृष्णगंज थाने में इसकी शिकायत की गई। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। कृष्णगंज थाना पुलिस के अनुसार पंचशील नगर बी ब्लॉक के रहने वाले विवेक राज सेठी की ओर से थाने पर शिकायत दी गई। शिकायत में पीड़ित युवक ने बताया कि उसके दोस्त अनिकेत गोयल की Facebook पर फेक आईडी बनाकर ठगों के द्वारा उसे मैसेज किया गया था। ठगों ने उसकी फेक आईडी से परिवार के सदस्य के बीमारी का बहाना बनाते हुए उससे पैसों की डिमांड की। पीड़ित युवक ने झांसे में आकर मैसेज पर ठगों से अकाउंट डिटेल ली। बाद में अपने विदेश में संचालित दो अकाउंट और भारत में संचालित एक अकाउंट से करीब पांच लाख पचहत्तर हजार रुपए ट्रांसफर कर लिए। पीड़ित ने पुलिस को बताया कि इक्कीस दिसंबर 2023 को ठगों ने वापस उससे पैसे मांगे तो उसे शक हुआ। उसके बाद उसने अपने दोस्त को उसके नंबर पर कॉल किया तो उसने पैसे मांगने से इनकार कर दिया। इसके बाद ठगों की चालबाजी का खुलासा हुआ।
बाईस बारह दो हज़ार तेईस को श्री विवेक राज सेठी पुत्र श्री राजेंद्र कुमार सेठी उम्र छत्तीस साल निवासी बी ब्लॉक तीन सौ सतहत्तर पंचशील नगर अजमेर में उपस्थित थाना होकर बताया कि दिनांक नौ बारह तेईस से दिनांक इक्कीस बारह तेईस तक मेरे दोस्त अनिकेत गोयल की Facebook पर फेक आईडी बनाकर मेरे को बताया कि मेरी मेरी माँ बीमार है और मेरे को पैसों की ज़रूरत है, तो उस पर उसने तीन किस्तों में पैसे जमा कराए। कुल पैसे पाँच लाख चौहत्तर हज़ार आठ सौ चौरानवे रुपये जमा करा दिए। फिर उसको पता चला कि दोस्त से व्हाट्सएप पे इक्कीस तारीख को बात की तो उसको पता चला कि मेरे साथ फ्रॉड हो गया है,
विवेक सिंह कौन है, क्या करता है?
जिस पर मुकदमा नंबर आठ सौ पाँच ओब्लिक तेईस धारा चार सौ बीस I P C में दर्ज कर अनुसंधान जारी है।
बेटा कहाँ का रहने वाला है?
ये रहने वाला पंचशील का है और वो फर्जी है जो उनका अता पता नहीं भी अनुसंधान से मालूम दोस्त बनकर।
कोई दोस्त बनकर बात की होगी। आपका परिचय।
तेजाराम।
शनिवार को श्री अग्रसेन महिला महाविद्यालय बयाना में राष्ट्रीय सेवा योजना के तत्वाधान में विकसित भारत आत्मनिर्भर भारत संकल्प कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता प्राचार्य डॉक्टर बरखा तोमर ने की तथा मंच का संचालन एनएसएस प्रभारी मंजू अग्रवाल ने किया। इस अवसर पर एनएसएस प्रभारी के सर्वप्रथम स्वयंसेवकों को दो तक विकसित और आत्मनिर्भर राष्ट्र बनाने के सपने को साकार करने के लिए संकल्प दिलवाई। इसके बाद स्वयंसेविकाओं को अवगत कराया कि भारत सरकार तथा राज्य सरकार द्वारा जनहित में चल रही शासकीय योजनाओं को गांव तक पहुंचाने के लिए विकसित भारत संकल्प यात्रा का आयोजन राजस्थान राज्य में किया जा रहा है। इसके साथ ही स्वयं सेविकाओं का मैं भारत पोर्टल पर शत प्रतिशत पंजीकरण कराया गया एवं विकसित भारत पोर्टल पर अपने अपने सुझाव देने के लिए अवगत कराया। बानसूर के बास दयाल थाना अंतर्गत डेढ़ साल पूर्व महिला का अपहरण कर उसके साथ दुष्कर्म करने वाले दो आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बानसूर डीएसपी सुनील जाखड़ ने बताया कि करीबन डेढ़ वर्ष पूर्व बास दयाल थाना अंतर्गत एक महिला का घर से अपहरण कर खोहरी गांव के पास एक तिबारा में ले जाकर दोनों आरोपियों ने बलात्कार किया था। पुलिस अधीक्षक डॉक्टर रंजीता शर्मा के निर्देश पर बास दयाल थाना अधिकारी अजय सिंह शेखावत के नेतृत्व में टीम गठित कर आरोपी की तलाश की गई। कई जगहों पर दबिश देकर आरोपियों के छुपने के ठिकानों पर कार्रवाई कर दो आरोपी अशोक एवं विजेंद्र उर्फ बिरजू को गिरफ्तार किया, जिनको न्यायालय में पेश किया गया है।
गौरी गांव की एक घटना है जिसमें दो युवकों ने एक युवती के साथ तिबारे में ले जाकर बलात्कार किया, जिसमें एसपी रंजीता शर्मा के निर्देशन पर कार्रवाई करते हुए अजय सिंह शेखावत, एसएचओ बासदयाल और उनकी टीम ने लगातार दबिश देकर आरोपी अशोक कुमार और विजेंद्र उस बिरजू को गिरफ्तार कर पेश न्यायालय कर दिया जाएगा।
टोल नाके पर कर्मचारियों से मामूली कहासुनी के बाद एसयूवी कार सवार युवकों के साथ मारपीट को लेकर आसित पुलिस ने शनिवार को त्वरित कार्रवाई करते हुए छह लोगों को गिरफ्तार किया है। कार सवार युवकों की पाली के जाडन टोल नाके के कर्मचारियों से कहासुनी हुई थी। वे वहां से जोधपुर में लूनी थाना इलाके के खेजड़ली टोल नाके पर पहुंचे तो वहां टोल कर्मचारियों ने बोलेरो कैंपर कार में एसयूवी को टक्कर मार दी और कार सवार तीन युवकों को पीट दिया। इस मारपीट का वीडियो सामने आया है। आसित थाना अधिकारी फूलचंद बुलाटिया ने जानकारी देते हुए बताया कि ब्यावर चुंगी नाके पर 20 दिसंबर को रॉयल्टी कर्मियों एवं स्थानीय लोगों के बीच वाहन साइड को लेकर जबरदस्त मारपीट की घटना सामने आई थी। वहीं इस मारपीट में राह चलता एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया था, जिसके बाद रिपोर्ट के आधार पर कार्रवाई करते हुए पुलिस ने चार रॉयल्टी कर्मियों और दो स्थानीय लोगों को गिरफ्तार किया है।
डिडवाना शहर के मुख्य बाजार नागौरी गेट के अंदर शनिवार सुबह अचानक से एक सब्जी फ्रूट के गोदाम में आग लग गई। आग गोदाम के अंदर रखे फ्रूट के कैरेट में लगी और चारों ओर फैल गई। गोदाम में धुआं निकलता देख लोगों ने पुलिस और दमकल विभाग को आग की सूचना दी, जिस पर दमकल कर्मी अपनी मय टीम के साथ तुरंत नागौरी गेट स्थित घटना पर पहुंचे और दमकल की गाड़ी ने आग पर काबू पाया, जिससे बड़ा हादसा होने से टल गया। दमकल कर्मियों की सूझबूझ और स्थानीय लोगों की मदद से विकराल होती आग पर काबू पाया गया। आपको बता दें कि दमकल के पायलट मुबारक खान ने तीन मिनट में अपनी गाड़ी को घटनास्थल पर पहुंचाया और कुछ ही समय में फायरमैन अमित सिंह ने अपनी सूझबूझ से और दमकल की मदद से आग पर काबू पा लिया। मुख्य बाजार में आग लगने से बड़ी दुर्घटना हो सकती थी, जिसको समय रहते आग पर काबू पाकर बड़ी दुर्घटना को टाल दिया गया। अजमेर के रामगंज थाना क्षेत्र के चंद्रवरदाई नगर के रहने वाले संजय के साथ ऑनलाइन धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। पुलिस ने बताया कि पीड़ित संजय ने थाने पर रिपोर्ट दर्ज कराई कि अमेजन ग्लोबल से उनके व्हाट्सएप पर प्रोडक्ट ऐड करने का मैसेज आया, जिसमें उसे लुभावनी बातों से फंसाया गया। पीड़ित को पहले तो ठग ने लालच देने के लिए पांच हजार रुपए ट्रांसफर किए, उसके बाद पीड़ित ने उसमें करीब डेढ़ लाख रुपए भेज दिए, जिस पर ठग ने कहा कि और तीन लाख रुपए अकाउंट में डालो। इस पर पीड़ित को शक हुआ कि वो ऑनलाइन ठगी का शिकार हो रहा है। तब जाकर उसने रामगंज थाने में ऑनलाइन ठगी की रिपोर्ट दर्ज कराई है। पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर अनुसंधान शुरू कर दिया है। अजमेर के सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय में परीक्षा ड्यूटी पर तैनात कॉलेज प्रोफेसर से मारपीट करने का मामला सामने आया है। आरोपी स्टूडेंट अजमेर के अन्य प्राइवेट कॉलेज का है और परीक्षा देने के लिए कॉलेज आया था। वारदात के बाद क्लॉक टावर थाना पुलिस मौके पर पहुंची और परीक्षा के बाद स्टूडेंट को पकड़कर थाने ले गई और शांति भंग में गिरफ्तार कर लिया। पीड़ित प्रोफेसर की रिपोर्ट पर मामला दर्ज, पुलिस मामले की जांच में जुटी है। हर्ष विहार कॉलोनी जयपुर रोड अजमेर निवासी डॉक्टर मनोज कुमार यादव ने बताया कि वह 22 दिसंबर को सुबह 10 बजे परीक्षा में फ्लाइंग ड्यूटी कर रहे थे और डॉक्टर फूलाराम परिहार के साथ सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर के एंट्री गेट पर स्टूडेंट के प्रवेश पत्र व पहचान पत्र की जांच कर रहे थे। इसी दौरान आर्यभट्ट कॉलेज के एक छात्र क्षितिज शर्मा ने प्रवेश पत्र व पहचान पत्र दिखाने से मना कर दिया। इसके बाद उसने जोर जोर से चिल्लाते हुए उनकी गर्दन पकड़कर अपने बड़े बड़े नाखूनों से हमला करते हुए उनके चेहरे व गर्दन को लहूलुहान कर दिया।
गले में पहने सोने की चैन व लॉकेट भी तोड़ दिया। सोने की चेन में लगा 50 ग्राम वजनी लॉकेट भी गायब मिला। पुलिस ने सरकारी कार्य के दौरान सरकारी कर्मचारी से मारपीट करने के आरोप में मामला दर्ज कर जांच एसआई दयानंद शर्मा को सौंपी है।
कल एमडीएस यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम था और मैं और फूलाराम परियार सर हम दोनों फ्लाइंग ड्यूटी में थे और हम लोग गेट पे ही जहाँ से एंट्री करते हैं बच्चे, उस गेट पे ही हम लोग अपनी ड्यूटी दे रहे थे। एडमिशन कार्ड चेक करना होता है और आईडी प्रूफ चेक करना होता है। तो उसमें से बहुत सारे बच्चे अंदर हमने ले लिए थे आईडी प्रूफ चेक करते हुए। एक बार एक बच्चों का एक पूरा ग्रुप आता है और उसमें सब बच्चों को हमने कहा, बेटा सारे आईडी कार्ड निकाल लो अपने और अपने एडमिट कार्ड के साथ प्रूफ भी निकाल लो आईडी प्रूफ। उसमें एक बच्चा जोर से चिल्लाता हुआ कि हमने तीन एग्जाम दे दिया, आप कौन होते हो ये आईडी प्रूफ पूछने वाले रहस्य। मैंने उनको कहा, बेटा धीरे, वॉल्यूम धीरे रखो। इतने में उसने अपनी पीठ पे बैग था, उसके बैग उतार के मेरे पे लपकाओ और उसने अपने नाखून, मुझे पता चला बाद में कि उसने अपने दस के दस नाखून बढ़ा रखे हैं, गल से भी बड़े बड़े कर रखे हैं, बिल्कुल हथियार की तरह काम करे। उसने मेरे मुंह पे पूरा झपटा मारा, इधर मेरे गले पे झपटा मारा। फिर उसके बाद उसको पकड़ के हम लोग अंदर ले गए, अंदर उसको रूम में बिठाया और बिठाने के बाद पुलिस को इन्फॉर्म किया और उस पुलिस कस्टडी के साथ ही उसको एग्जाम दिलाया। उसके बाद पुलिस उसको ले गई। मैंने प्रिंसिपल साहब को लिख के दिया और उस पर उनकी एफआईआर के लिए कार्रवाई करी और कार्रवाई करने के बाद क्लाक टावर में रिपोर्ट भी दर्ज हो गई है और उस पर पुलिस अपना कार्रवाई कर रही है।
सर अ, कौन व्यक्ति है और कहाँ का रहने वाला?
सर, आर्यभट्ट कॉलेज हर साल हमारे यहाँ पता नहीं क्यों सेंटर दे देते हैं और उस कॉलेज के बच्चे हर साल लगभग न्यूसेंस क्रिएट यहाँ करते हैं। मैंने पिछले साल भी एक पूरे ग्रुप को जोर जोर से गालियां बकते हुए, मैं गालियां मैं बता नहीं सकता, ऐसे ऐसे गर्ल्स के सामने गालियां बक रहे थे, उसको भी मैं पकड़ के ले गया था और उससे माफीनामा लिखा के उसको छोड़ा था। और इस साल फिर वो ही उन्होंने रिपीट करी है ये बात। तो वो क्षितिज शर्मा आर्यभट्ट कॉलेज का बच्चा है, अपना आपको एलआईसी कॉलोनी के सामने का बताता है और वैसे जांगिड़ है, लेकिन वो फाइनल ईयर का था और उसका लास्ट एग्जाम था, तो वो उस जूम में था कि मैं लास्ट एग्जाम देके चला जाऊंगा। तो इस तरह का दाढ़ी वाड़ी बढ़ा रखी थी सर, अपराधी प्रवृत्ति का जैसा लगता था वो, लेकिन हमने बहुत स्मूथली उसको करने की कोशिश करी, लेकिन पता नहीं था वो इस तरह से नाखून बढ़ा के अटैक करेगा।
सर आपका पूरा नाम और उपाधि।
मेरा, मैं सर प्रोफेसर मनोज यादव हूँ, बॉटनी डिपार्टमेंट में हूँ, आर्मी एनसीसी का मैं कैप्टन भी हूँ।
क्या मामला दर्ज हुआ था? क्या?
कल सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर में बीबीए की परीक्षा आयोजित की जा रही थी, जिसमें एक बच्चा जो आर्यभट्ट का कॉलेज का है, जिसका सेंटर यहाँ कॉलेज में आया था, उससे प्रोफेसर मनोज यादव ने उसका पहचान पत्र मांगा। उस बात पर वो आवेशित होकर इनके साथ में मारपीट करी है।
प्रोफेसर मनोज यादव साहब इस संबंध में मनोज यादव साहब ने एक रिपोर्ट दी है, इस पर प्रकरण दर्ज किया गया है, अनुसंधान जारी है। वह मौके पर परेशानी भंग करने पर उस बालक सिद्धि शर्मा को एक सौ इक्यावन सी आर पी सी में गिरफ्तार कर लिया गया है। मैं दयानंद शर्मा एएसआई थाना क्लॉक।
अलवर जिले में तिजारा के मुंडाना गांव में शुक्रवार रात को कमरे में लगे हीटर के कारण आग लगने से मासूम बेटी और पिता की मौत हो गई, जबकि मां गंभीर रूप से झुलस गई। शेखपुर थाना पुलिस के मुताबिक इस हादसे में तेईस साल के पिता दीपक यादव और दो माह की नन्ही बेटी की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि मां संजू को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया। महिला को 60 प्रतिशत जली हालत में तिजारा से अलवर रेफर किया गया है। हादसे के वक्त दंपति अपनी दो माह की बेटी के साथ कमरे में सो रही थी। इस दौरान शॉर्ट सर्किट के कारण हीटर में आग लग गई। मृतक युवक पेशे से ड्राइवर था और तेल का टैंकर चलाता था।
ठीक है, वहाँ रात को शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लग गई थी और आग की वजह से वो अपनी पत्नी और पति दोनों उठ नहीं पाए और उनकी बच्ची थी दो तीन महीने की वो और उनके पति जलकर उनकी डेथ हो गई और उनकी वाइफ है जो अभी अलवर रेफर कर रखी है, वो भी एट्टी परसेंट जली हुई है।
सर क्या कारोबार करते अच्छा और सर बच्चे कितने थे सर?
गाड़ी चलाता था और एक बेटी थी।
एक बेटी थी।
मुंडाना गांव में एक यादव परिवार है जिसमें पति का नाम दीपक है, पत्नी का नाम संजू और उनकी एक तीन महीने की बेटी थी जो रात में दुर्घटनावश किसी कारणों से घर में सोए हुए थे। आग लग जाने के कारण दो लोगों की जो पिता है और तीन माह की बेटी है उसकी मौके पर जलने से मौत हो गई है और उनकी पत्नी है संजू, उसको अलवर हॉस्पिटल में एडमिट करवाया जहां उनका इलाज।
एक साल पहले हुई थी एक कपल की शादी, पंद्रह दिन पहले ही खरीदी थी नई कार। पंजाब के मोगा में भीषण सड़क हादसे में राजस्थान के एक ही परिवार के चार लोगों की मौत हो गई, जबकि पांच साल की बच्ची जिंदा बच गई। बच्ची घायल है और उसका अस्पताल में इलाज चल रहा है। कार सवार सभी लोग अनूपगढ़ जिले की रामसिंहपुर मंडी के रहने वाले थे और पंजाब में एक शादी समारोह में शामिल होने जा रहे थे। यह हादसा पंजाब के मोगा जिले के बंधनी कला थाना अंतर्गत गांव बुटुर कला के पास हुआ, जिसमें पत्थरों से भरे एक डंपर का टायर फट गया और वह बेकाबू होकर कार पर पलट गया, जिससे कार में सवार एक ही परिवार के चार लोगों की मौत हो गई। इस हादसे में अनूपगढ़ के रामसिंहपुर मंडी निवासी करमवीर सिंह, उनकी पत्नी मनप्रीत कौर, सोहावत सिंह, उनकी पत्नी लवप्रीत कौर की मौत हो गई, जबकि करमवीर की पांच साल की बेटी नवनीत कौर घायल हो गई। ये सभी यहां सोहावत की चचेरी शाली की शादी में जा रहे थे।
मृतकों के पिता रतन सिंह ने बताया कि सुहावत सिंह करीब पांच सालों से ही कनाडा में रह रहा था। 18 अक्टूबर को शादी के लिए कनाडा से भारत आया था और 19 नवंबर 2023 को ही सोहावत की शादी लवप्रीत कौर से हुई थी। इसी के साथ ये बात भी सामने आई कि 15 दिन पहले ही परिवार ने नई कार खरीदी थी।